नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cellcronic के Axpert VM III model और फ्लिन कंपनी के FlinFuzion के 5 केवी मॉडल के बारे में। हालांकि इस सीरीज में यानी कि जो cellcronic का एक्सपर्ट है इसमें और फ्लिन कंपनी का फ्यूजन है, इसमें दो इन्वर्टर आते हैं, तीन केवीए का और पाँच केवीए का। दोनों ही एक दूसरे से बिल्कुल सिमिलर हैं, स्पेसिफिकेशन वाइज दोनों ही बिल्कुल सेम हैं। अगर आपको जितना लोड cellcronic वाले में चलाने को मिलता है उतना ही FlinFuzion में मिलता है और दोनों ही बिना बैटरी के भी काम कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने डायरेक्ट Solar पैनल पे दोनों को चलाना है तो दोनों को ही आप डायरेक्ट Solar पैनल पे चला सकते हैं और चार बैटरियों का सिस्टम है। लेकिन इनमें फिर भी कुछ डिफरेंस है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम प्राइस की बात कर लेते हैं। तो दोनों ही इन्वर्टर आपको फाइव के वी मॉडल की बात कर रहे हैं, दोनों ही इन्वर्टर आपको अराउंड सत्तर हज़ार रुपये में मिल जाते हैं। अगर आपका बजट अच्छा है और पाँच के वी तक का सिस्टम चाहिए और चार बैटरियों वाला चाहिए तो यही कंपनियां हैं जो आपको चार बैटरियों के साथ में फाइव के वी का मॉडल देती है। अदरवाइज अगर आप किसी और ब्रांड का खरीदते हैं तो लगभग आठ बैटरियों का सिस्टम या कम से कम छः बैटरियों का सिस्टम आपको लेना पड़ता है, जिसमें बैटरियों की कॉस्ट के कारण वो ओवरऑल जो सिस्टम होता है वो ज़्यादा कॉस्टली हो जाता है। इन दोनों ही मॉडल पर आप पाँच किलो वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं, लेकिन फाइव के वी का मॉडल है तो आप चार किलो वोल्ट तक का लोड चला सकते हैं। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा आपका एक किलो वोल्ट पैनल लगता है उससे आपकी बैटरियाँ चार्ज हो सकती है अगर आपने बैटरियाँ कनेक्ट की है तो। और अगर आपने बैटरियाँ भी कनेक्ट नहीं की है तो भी आप जो पैनल की कैपेसिटी है वो ज़्यादा ही रखिए, क्योंकि अगर आप इन्वर्टर पर बैटरियाँ नहीं लगाते हैं तो Solar पैनल से आने वाली सप्लाई है वो आपके लोड से हमेशा ज़्यादा ही होनी चाहिए, तभी आपका जो इन्वर्टर है वो स्मूथली काम करता है। अब बात करते हैं डिफरेंस की। तो इसमें वैसे तो दोनों में ही यूएसबी पोर्ट मिलती है और आर एस दो सौ बत्तीस पोर्ट मिलती है, लेकिन इसके अलावा जो cellcronic वाला है इसके अंदर आपको वाईफाई और एंड्रॉयड ऐप का ऑप्शन मिलता है और ओटीजी का भी ऑप्शन मिलता है, जिससे कि आपका जो पावर कंजप्शन है, जनरेशन है, वो पूरी जानकारी आप ओटीजी के द्वारा भी ले सकते हैं और एंड्रॉयड ऐप और ब्लूटूथ के द्वारा भी ले सकते हैं। दूसरा, इसमें जो डिस्प्ले लगी हुई है उसे हटाकर आप दूसरी जगह पे लगा सकते हैं। इसके साथ में आपको वायर भी मिलती है, यानी कि अगर आप इन्वर्टर से हटाकर इस डिस्प्ले को कहीं दूसरे रूम में भी लगाना चाहते हैं तो भी बड़ी ही आसानी से लगा सकते हैं और वहाँ से भी अपने इन्वर्टर का कंट्रोल कर सकते हैं। मान लीजिए आपने ऊपर वाले कमरे में इसे इन्वर्टर को लगा दिया है और नीचे इसकी वायर नीचे वाले रूम में लेके आना चाहते हैं तो आप बिल्कुल नीचे अपने रूम में लगा सकते हैं, जिससे कि आप अपने रूम से ही अपने इन्वर्टर को कंट्रोल कर सकते हैं और उसकी सारी जानकारी भी डिस्प्ले पर देख सकते हैं। ये इसके अंदर बेनिफिट है। बाकी जो ऑप्शन दिए गए हैं वो बिल्कुल सेम है। इन दोनों में खास बात यह है कि इनकी जो MPPT ऑपरेटिंग रेंज है, यानी कि जो पैनल आपने लगाए हैं वो आप इसके ऊपर चार सौ पचास वोल्ट तक के कनेक्ट कर सकते हैं। सीरीज में अगर आप सभी पैनल को कनेक्ट करते हैं तो चार सौ पचास वोल्ट तक की सप्लाई को ये हैंडल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपने पहले ही अपने किसी वाटर पंप के लिए या अपने खेतों में मान लीजिए आपने ऑन ग्रिड Solar सिस्टम लगवाया है सब्सिडी वाला, तो वहाँ पे भी इस इन्वर्टर को लगाकर आप अपने अप्लायंस को चला सकते हैं, क्योंकि जो ऑन ग्रिड Solar सिस्टम होता है वो हाई वोल्ट डीसी का होता है और उस पर अगर आप बीच में एक डीसी चेंज ओवर लगाकर और इस इन्वर्टर को साथ में जोड़ देते हैं, जिसके बारे में मैंने पहले एक वीडियो में डिटेल में बताया है, तो आप अपने उस ऑन ग्रिड सिस्टम से भी इस इन्वर्टर को चलाकर अपने अप्लायंस को बड़ी ही आसानी से चला सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि जब आप उस ऑन ग्रिड Solar सिस्टम का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो उस समय वो कोई काम का नहीं होता है, तो उस कंडीशन में आप ये इन्वर्टर लगाकर अपना लोड है वो चला सकते हैं। और अगर आपने ज़्यादा बड़ा सिस्टम लगाया है तो आपको जो इसकी इनपुट वोल्टेज रेंज है वो देखनी होगी कि वो 450 वोल्ट से ऊपर ना जाए। अब दोनों ही जो कंपनियां हैं वो बहुत ज़्यादा फीचर के साथ में आती है, इसीलिए इनकी जो कॉस्ट है वो ज़्यादा है। वैसे अगर हम बात करें किसी दूसरी कंपनी के इन्वर्टर के बारे में तो आपको पाँच के वी का इन्वर्टर लगभग पचास हज़ार रुपये में ही मिल जाता है। लेकिन अगर आपको ज़्यादा फीचर वगैरह की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपका काम, सिर्फ आपको लोड चलाने से मतलब है, पैनल लगाने से मतलब है, तो आप लुमिनस कंपनी में भी ले सकते हैं। लेकिन वहाँ पे जो बैटरियों की संख्या है वो इससे ज़्यादा है। उस इन्वर्टर के ऊपर आपको आठ बैटरियाँ लगानी पड़ती है, लेकिन वो छः किलो वोल्ट का इन्वर्टर है और उसके ऊपर साढ़े छः किलो वोल्ट तक के आप पैनल लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप बेस्ट इन्वर्टर की बात करें तो मैं लुमिनस वाला ही बताऊंगा, जिसके ऊपर आप एयर कंडीशनर जैसे हैवी अप्लायंस को भी बड़ी आसानी से चला सकते हैं। हालांकि इन इन्वर्टर के ऊपर भी आप हैवी अप्लायंस चला सकते हैं, लेकिन वो इन्वर्टर इनके मुकाबले ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आपको पैसे बचाने हैं तो आप सस्ता पाँच के वी का सिस्टम भी लगा सकते हैं, जिसके लिए आप माइक्रोटेक कंपनी के पचपन सौ वी ए का एक जंबो सीरीज में मॉडल आता है जो कि चार बैटरियों के साथ में आता है। उसके ऊपर आप अगर चार किलो वोल्ट के पैनल लगाना चाहते हैं तो आशा पावर कंपनी का MPPT solar charge controller ले सकते हैं। अगर आपको कम पैनल लगाने हैं तो और किसी कंपनी का भी MPPT solar charge controller ले सकते हैं, लेकिन यूज यहाँ पे आपको MPPT solar charge controller ही करना चाहिए ताकि आपकी जो Solar पैनल से आने वाली सप्लाई है वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से यूज हो सके। तो अगर आपको cellcronic और फ्लिन एनर्जी वाले इन्वर्टर के मैन्युफैक्चरर के बारे में पता है तो आप वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, ताकि दूसरों को भी पता चल सके कि ये कहाँ की कंपनियां हैं। वैसे हमें इसकी जानकारी अब तक नहीं मिली है, इसीलिए हमने इसमें आपको इसके बारे में पूछा है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।